Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बहुत ही टेस्टी, साथ में बहुत ही हेल्दी और immunity booster अचार की रेसिपी लेके आई हूँ, Amla achar. सो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं और ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो आज मैं आंवले का अचार बनाने वाली हूँ। इसके लिए मैंने 250 ग्राम Amla लिया है और इसको हम दो मिनट के लिए गर्म पानी में मतलब थोड़ा सा बॉईल कर लेंगे। बॉईल टू मिनट के लिए बॉईल करेंगे, ज़्यादा नहीं। इससे क्या होता है, इजीली इसको जो छीलना है और इसके जो टुकड़े हैं अलग करना वो बहुत ईजीली हो जाता है। तब तक हम अपने मसाले रोस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर methi Dana वन टीस्पून लिया है मैंने, वन टेबल स्पून, और वन टेबल स्पून ही मैंने लिया है सौंफ। इन सबको हम मसाले को ड्राई रोस्ट करेंगे। और यहाँ पर अजवाइन ऐड करूँगी मैं वन टेबल स्पून। और यहाँ पर मैंने डाला है वन टेबल स्पून के अराउंड ही yellow mustard seed. आपके पास अगर ब्लैक है तो आप ब्लैक mustard seed का भी यूज़ कर सकते हो। तो इन सभी मसालों को हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे फाइव टू सेवन मिनट के लिए, जिससे इनको जलाना नहीं है, जस्ट इनको रोस्ट करना है, जिससे इनका कच्चापन निकल जाए। ये देखिए फाइव टू सेवन मिनट ही लगते हैं और अच्छी सी भीनी सी अच्छी सी खुशबू आने लगती है। तो ये ड्राई रोस्ट हो चुके हैं और अभी हम इनको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और ये देखिए दो मिनट हो गया है और अभी हम इसको बंद कर देंगे। तो इससे क्या होता है, पील करना जो ये Amla होता है ना, वैसे इसको पीसेस में टुकड़ों में कट करना बहुत ही टफ होता है। बट आप अगर दो मिनट के लिए इसको बॉईल कर लेंगे तो देखिए इसके कितने अच्छे से इसके पीसेस निकल के बाहर आ जाएँगे। देखिए सीड अलग हो जाएगा और पीसेस अलग हो जाएँगे। बस दो मिनट करना है आपको, इससे ज़्यादा नहीं करना है। तो इसके देखिए सारे पीसेस, सारे टुकड़े इसके अलग अलग हो जाते हैं और आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होती है। अगर आप इसको बिना उबाले कट करेंगे तो अच्छे से पीसेस नहीं कटते हैं और थोड़ा टाइम भी ज़्यादा लगता है। तो ये देखिए सारे पीसेस मैंने निकाल लिए हैं। और ये अभी हम क्या करेंगे, हमारा जो मसाला है वो भी ठंडा हो चुका है, तो अभी हम इसको ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। थोड़ा दरदरा ऐसा ही रखूँगी मैं इसको, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करूँगी। तो मैंने इसको थोड़ा सा दरदरा रखा हुआ है। ये पिस गया है अच्छे से, अभी ग्राइंड हो चुका है। अभी हम क्या करते हैं, इसमें हम डालेंगे mustard oil. तो ये मैं डेली खाने के लिए बना रही हूँ, आप चाहें अगर स्टोर करने के लिए बना रहे हैं तो इसमें ऑयल ज़्यादा डालिएगा। तो अभी मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच के अराउंड ऑयल डाला है, उसमें हींग डालूँगी मैं। ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने दीजिएगा, क्योंकि इसमें एक कच्चापन जो टेस्ट होता है वो अलग सा टेस्ट स्मेल देता है, उसको जाने दीजिएगा। और यहाँ पर red chilli powder, turmeric powder, ये दोनों मैंने वन टेबल स्पून के अराउंड डाला हुआ है।
फ्लेम ऑफ़ कर दिया है, नहीं तो ये सारे मसाले जल जाएंगे। तो अभी हम सारा मसाला भी इसमें ऐड कर देंगे जो हमने ग्राइंड करके रखा था। और ये याद रखिएगा, फ्लेम ऑफ़ कर दिया है मैंने, बस ऑयल गर्म होने तक ही हमने फ्लेम को चालू रखा था। और अभी यहाँ पर टू टेबल स्पून के अराउंड हम उसमें Salt ऐड कर देंगे और थोड़ा सा काला नमक, बहुत अच्छा सा टेस्ट देता है अचार में। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और जो हमारे आंवले हैं वो हम इसमें ऐड कर देंगे और सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अच्छे से कोटिंग हो जाए, जिससे सारे मसालों की आंवले में लग रहा है ना टेम्पटिंग, बहुत ही टेस्टी लगता है और बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। और सबसे बड़ी बात, ये बहुत ही हेल्दी है और ऐसे टाइम पे हम लोगों को इम्यूनिटी की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। उस टाइम में आप ज़रूर एक आंवले का डेली खाएं, बच्चों को खिलाएं, अपनी फैमिली में ज़रूर एक एक दें। अगर आप इसको स्टोर करना चाहते हैं then आप इसको वन ईयर तक स्टोर भी कर सकते हैं। So thank you.